श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Shiv Puran पर। वैशाख मास की अंतम अंतिम pradosh सोमवार के दिन पड़ रही है, जिसको Som Pradosh के नाम से भी जाना जाता है और ये वैशाख मास का अंतिम सोमवार भी है। आज के वीडियो में हम सतगुरु pradeepmishra जी द्वारा बताए गए वैशाख महीने की pradosh के दिन किए जाने वाले कुछ उपायों के बारे में बात करेंगे और साथ में एक विशेष उपाय, जिनका मंगल विवाह नहीं हो रहा वो अगर इस दिन इस उपाय को कर लेता है तो उसका मंगल विवाह हो जाता है, ऐसा सतगुरु pradeepmishra जी ने बताया। आइए जानते हैं इस उपाय के बारे में, पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें और साथ में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। पहला उपाय, अगर जीवन में कष्ट बहुत ज़्यादा हैं, कष्ट खत्म हो ही नहीं रहे, कोई मनोकामना अगर बहुत लंबे समय से पूरी नहीं हो रही है, तो इस उपाय को वैशाख महीने की pradosh के दिन pradosh काल में करें। कांटे महादेव को केवल वैशाख मास की pradosh के दिन ही चढ़ाए जाते हैं। आज ले लें बेलपत्री के वृक्ष के सात कांटे और एक धतूरे का फल। क्या लेना है? बेलपत्री के सात कांटे और एक धतूरे का फल, और पहुंच जाएं शिव मंदिर। अपने सीधे हाथ की हथेली पर सात बेलपत्री के कांटे और एक धतूरा रखकर अपनी मनोकामना बोलते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए शिवलिंग पर कांटे और धतूरा समर्पित कर दें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र शिव और पार्वती दोनों के लिए है। जब आप इस मंत्र का जाप करते हैं और प्रार्थना करते हैं तो शिव और माँ पार्वती दोनों ही आपकी प्रार्थना को पूरा करते हैं। दूसरा उपाय, ये उपाय संतान प्राप्ति के लिए है। जिनकी शादी को बहुत साल हो गए हैं, अभी तक संतान की प्राप्ति नहीं हुई, वो लोग वैशाख मास की इस pradosh के दिन इस उपाय को करना शुरू करें और लगातार दो तीन दिन तक इस उपाय को करें। इन दिनों में इस उपाय को करने के लिए आपको लेना है एक पीपल का पत्ता और एक लोटा जल और पहुंच जाएं बेलपत्री के पेड़ के नीचे। सबसे पहले पीपल के पत्ते को बेलपत्री की जड़ के पास समर्पित कर दें। फिर उसके ऊपर एक एक बूंद करके दस बूंद जल समर्पित करें और आखिर में पूरा जल समर्पित कर दें उस पत्ते के ऊपर। फिर उस पत्ते को उठाकर घर वापस ले आएं और रात को गाय के दूध में उस पत्ते को खूब उबालें और पति और पत्नी उस दूध को पीकर सो जाएं। गुरुजी ने कहा कि वैशाख महीने के बचे हुए इन दो तीन दिनों में अगर आप ये उपाय कर लेते हो तो आपको संतान की प्राप्ति जरूर होगी। इसलिए जो दंपति संतान की इच्छा रखते हैं उनको ये उपाय इस दिन कर लेना चाहिए, क्योंकि अभी दो चार दिन ही बचे हैं और आपको इन दिनों में इस उपाय को करना है। तीसरा उपाय, इस उपाय को करने के लिए अगर आपका मंगल विवाह नहीं हो रहा तो शिव मंदिर में आपने जाना है। पर कहाँ जाना है? ऐसा शिव मंदिर जहाँ पर माँ पार्वती जी और शिवलिंग दोनों हो। माँ पार्वती जी हाथ जोड़कर उनकी मूर्ति वहाँ रहती है। तो आपने करना ये है कि अपने साथ ले जाना है कच्चा सूत। माँ पार्वती जी से शुरू करके शिवलिंग तक आपने कच्चे सूत को सात बार लपेटना है। समझ गए? माँ पार्वती जी की मूर्ति होनी चाहिए, हाथ जोड़कर माँ बैठी रहती है, बहुत सारे मंदिरों में मूर्ति होती है। और वहाँ पर आपने उस मूर्ति से शुरू करके शिवलिंग तक लपेटते हुए फिर माँ पार्वती जी की मूर्ति के पास ले लेके जाना है सूत को। ऐसे करके सात बार उस सूत को लपेटना है। उसके बाद कच्चे सूत के ऊपर मक्खन का लेपन करना है। मक्खन या तो घर पर बना लें या बाज़ार से बिना नमक वाला, बिना केमिकल वाला सफ़ेद मक्खन लाना है। मक्खन का लेपन करने के बाद उस धागे के ऊपर हल्दी भी लगा दें।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए अपनी मनोकामना बोलें। फिर उस धागे को निकालकर शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर दें। इस उपाय को वैशाख मास की pradosh के दिन pradosh काल में ही करना होता है। महादेव जी आपकी प्रार्थना जरूर सुनेंगे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ। हर हर महादेव।